jai shree ram दोस्तों, Bharat Mysteries में आपका स्वागत है। हे Hanuman, तुम हो सबसे बेमिसाल, तुमसे आंख मिलाए किसकी है मजाल। सूरज को पल में निगला Anjani के लाल, मूरत तेरी देखकर खुद ब खुद भाग जाए काल। jai shree ram. दोस्तों, आज हम आपको Hanuman चालीसा पढ़ने के एक ऐसे चमत्कार के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे देखकर आपको हनुमान जी के चमत्कारों और उनकी शक्तियों पर विश्वास हो जाएगा कि वास्तव में हनुमान जी आज भी अजर अमर हैं। ये है अमर की कहानी। मेरा नाम अमन है, मैं यूरोप में रहता हूँ। ये बात कुछ समय पहले की है जब मैं चंडीगढ़ में रहता था। हर सुबह मेरा एक रूटीन था। मैं नहा धोकर सुबह सुबह अच्छे कपड़े पहनकर Hanuman चालीसा पढ़ता था और उसके बाद ही मैं चाय इत्यादि लेता था। हालांकि मैं शिव भक्त भी हूँ, मुझे पाठ के नियम मालूम नहीं थे, ना ही आज तक किसी नियम का अनुसरण किया था मैंने। फिर भी मेरा एक रूटीन सा बन गया था। सुबह Hanuman चालीसा पढ़ता था और सबसे पहले पूजा पाठ कर लिया करता था। इसी के चलते कभी-कभी मैं ऑफिस में भी आधे घंटे लेट हो जाता था, पर श्री हनुमान जी की कृपा से आज तक किसी सीनियर ने मुझे कुछ नहीं कहा। मेरी दूसरी जॉब के दौरान मेरे बॉस मुझे थोड़ा आराम दिलाने के लिए अपने बेटे के साथ टेबल टेनिस टूर्नामेंट में रोहतक हरियाणा भेज दिए। हम सभी रामसराय में ठहरे थे क्योंकि मेरा बॉस मुझ पर काफ़ी भरोसा करता था। उनकी सारी ऑफिस की जिम्मेदारियां मेरे पे होती थी। एक दिन मैं अपने बॉस के बेटे को उनके साथ ही छोड़कर दिल्ली आ गया और मैं अपने नैनीहाल चला गया। अपने नैनीहाल से वापस आते वक्त रात के करीब बारह बजे के आसपास होने की वजह से मुझे बस नहीं मिल रही थी और मैं काफ़ी अनजान था। लेट होने की वजह से मुझे कुछ साधन नहीं मिल रहा था। बस स्टैंड के पास एक पहलवान ढाबा था। मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि इतनी रात होने की वजह से कोई साधन नहीं मिल पाएगा, तुम साथ लगती गली से सीधा पैदल चले जाओ, बस पंद्रह बीस मिनट लगेंगे। अंधेरा काफ़ी था और मैं काफ़ी अनजान था। मैंने एक बैल को दूसरी गली से जाते हुए देखा। मैं काफ़ी डरा हुआ था कि अब मैं घर कैसे जाऊंगा। मैं अभी डेढ़ सौ मीटर अंदर गली में गया ही था कि अचानक मैंने एक आदमी को बीस तीस मीटर की दूरी से सामने वाले घर से निकलते हुए दूसरी तरफ वाले घर में जाते हुए देखा। मुझे उसके चलते कदमों की आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आई। गली में कोई शोर नहीं था, एकदम सन्नाटा था। मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और आगे बढ़ने लगा। उत्सुकता से आगे चलने के बाद मैंने उस तरफ ध्यान दिया जहाँ से वो आदमी निकला था। मैंने जो देखा वो देखते ही रह गया और मेरे रोंगटे एकदम खड़े हो गए, क्योंकि जहाँ मैं था उससे ही पंद्रह बीस मीटर आगे तक कोई दरवाज़ा या घर नहीं था और वो आदमी को मैं नॉर्मल पैदल चलते देखा था। जहाँ से वो निकला था वहाँ एक खाली प्लॉट था जिसमें सफ़ेदी के पेड़ लगे हुए थे और चारों तरफ चार से पाँच फुट ऊंची चालीस पचास मीटर लंबी दीवारें थी।
एक पल में सारा नज़ारा बदल गया कि वो आदमी कैसे निकल गया। चलते हुए मैं अभी सोच ही रहा था कि अचानक उस बैल की चिंगाड़ने की आवाज़ आई और सफ़ेदी के पेड़ों से चमगादड़ों की भी चीखने की आवाज़ आई। मुझे ऐसा लगा कि किसी ने मुझे पीठ की रीढ़ की हड्डी से पकड़ लिया और मैं जैसे सीधा जम गया हूँ। मैं घबरा गया और मेरे पसीने छूटने लगे। मुझे कुछ सूझ नहीं रहा था। मेरे पीछे मुड़कर देखने की हिम्मत नहीं हुई। दो मिनट बाद अचानक से स्वयं मेरे मुंह से हनुमान चालीसा का पाठ निकलना शुरू हो गया, जो कि डर के मारे मुझे सूझ नहीं रहा था, पर पता नहीं कैसे। अभी पाठ का मैंने पहला दोहा ही पढ़ा था कि मुझे धक्का लगा और मैं आज़ाद महसूस करने लगा। पर मैंने श्री हनुमान चालीसा का पूरा पाठ जो मैंने कंठस्थ याद किया था, मैं पढ़ते रहा। जैसे ही मैं उस गली से निकलकर दूसरी गली में आया, मुझे सामने से स्कूटर पे दो लोग दिखे। मैंने उनको रोका और सराही का रास्ता पूछा। उन्होंने पूछा, इतनी रात कहाँ से आए हो? फिर मैंने सब विस्तार से बताया तो वो बोले, नसीब वाले हो जो जिंदा बचकर आए हो। इस गली से हम रात के समय कभी नहीं निकलते। सराई पहुंचकर मुझे 101 बुखार चढ़ चुका था, पर मैं जय श्री राम की कृपा से सही सलामत उस गली से बचकर निकल आया। ये श्री हनुमान जी की कृपा है कि मेरे मुख से स्वयं ही हनुमान चालीसा निकली थी। विश्वास में और श्रद्धा में बहुत ताकत होती है। कुछ ऐसा ही दोस्तों मेरे साथ हुआ है। तो दोस्तों, ये थी मेरी कहानी। आज भी मुझे जहाँ हनुमान जी का मंदिर दिखता है, मैं वहाँ चले जाता हूँ, क्योंकि उस दिन से हनुमान जी के प्रति मेरी श्रद्धा और भी अधिक बढ़ चुकी है। तो दोस्तों, ये थी अमन की कहानी। हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले। डेली अपडेट्स के लिए दबाएं बेल आइकन। आपको ये sacchi kahani अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।